हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं स्वागत करता हूं आपका मेरी नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा syllabus for CSIR NET exam. दोस्तों, joint UGC CSIR NET examination एक बहुत ही बड़ी एग्ज़ामिनेशन होती है जिसे बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो इसे देते हैं। तो जो इस एग्ज़ामिनेशन का सिलेबस होता है वो बहुत वास्ट होता है, बहुत ज़्यादा वास्ट सिलेबस होता है इस एग्ज़ामिनेशन का। और बहुत बच्चे जो न्यू कमिंग बच्चे होते हैं उन्हें पता नहीं होता कि हम क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें joint C S I R U G C NET को क्लियर करने के लिए। तो वही आज मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ कि what is the syllabus for this exam. तो सिंपली हम इस CSIR NET की ऑफिशियल साइट पे जाकर सिलेबस को देखेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अ, सबसे पहले आपको कोई भी वेब ब्राउज़र ओपन कर लेना है अपने फ़ोन का, जैसे कि मैं ओपन कर रहा हूँ। ये मैंने वेब ब्राउज़र ओपन कर लिया मेरे क्रोम का। यहाँ पर सिंपली आपको लिख देना है CSIR NET exam syllabus. जब आप ये लिख देंगे आपको एंटर कर देना है, ठीक है। अ, वहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। वो लिंक ये है, this is the link. ये लिंक है CSIR HRDG के नाम से, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। चलिए दोस्तों इसके ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। ये हमने क्लिक कर दिया। उसके बाद ये ऑफिशियल साइट जो है वो खुल जाएगी, ओपन हो जाएगी। यहाँ पर सबसे पहले आपको इस ऑप्शन पे जाना है। इसको मैं जूम करूँ तो इस ऑप्शन पे जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको सिलेबस का ऑप्शन दिखेगा, वहाँ पर आप इसको क्लिक कर देंगे। तो देखिए ये जो है हमारे पास ये पूरा का पूरा ये सिलेबस आ गया।
ये सिलेबस खैर इसके अंदर दिया हुआ है कि CSIR UGC NET है, इसके अंदर काफ़ी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। अगर आप एक न्यू स्टूडेंट हैं, न्यू एस्पायरेंट है, आपने हाल ही में अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन करी है, एमएससी करी है, किसी भी लाइफ साइंस, बायोलॉजी, किसी भी साइंस में, तो आपको अगर आगे हायर स्टडीज़ के लिए जाना है फर्दर, यानी कि पीएचडी करनी है, तो आपका नेट एग्जामिनेशन, जो ये CSIR NET examination है, वो क्लियर होना बहुत ज़रूरी होता है, ताकि आपको जो है वो साथ में जेआरएफ मिलती रहे, because JRF is a very important, क्योंकि जो गवर्नमेंट है आपको फेलोशिप देती है टू कंटिन्यू और हायर स्टडीज़, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होती है एक स्टूडेंट के लिए। तो दोस्तों अगर हम इसे देखें, ध्यान से देखें, तो यहाँ पर chemical sciences, earth sciences, life sciences, mathematical sciences and physical sciences, ये इन इतने सारे एग्ज़ाम्स को ये कंडक्ट कराती है CSIR NET, UGC NET examination. और जो हम पर्टिकुलरली बात कर रहे हैं that is about the life sciences examination, because we are a biology student, I am also a biology student. So हमारा जो हम एग्ज़ाम देंगे वो लाइफ साइंसेस का होगा। तो उसके अंदर जो ये दिया हुआ है, अगर आप ध्यान से देखें, ये जो है उसका मार्किंग स्कीम, कैसे मैं मार्किंग स्कीम होगी, क्या पैटर्न होगा एग्ज़ाम का, वो ये है। और in all subject areas NET is an actually question paper. और इसका जो मेन सिलेबस है वो मैंने नेक्स्ट वीडियो में कवर अप करूँगा, because in the next video मैं उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगर आप उस वीडियो में जाएंगे तो आपको शायद पता लग जाएगा, बिकॉज थर्टीन यूनिट्स होती हैं। जो पूरा का पूरा जो सिलेबस है, जो ये CSIR UGC NET का है, वो थर्टीन यूनिट्स में उनको डिवाइड किया गया है। मतलब अगर आप वो थर्टीन यूनिट्स कर लेते हो तो आपका पूरा का पूरा सिलेबस कवर अप हो जाएगा। तो वो थर्टीन यूनिट्स जो है वो मैं आपको उस वीडियो में बताऊंगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिलेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, because it gives me courage to upload more videos. अगर आपको कोई भी आपके क्वेश्चंस है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप उसे कमेंट डाउन कर सकते हैं और वहाँ से मैं उनके ऊपर या तो वीडियो बना दूंगा या आपको डायरेक्ट रिप्लाई कर दूंगा। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।